हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से आपका अपने channel all in one Gyan vlogs में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम शेयर करेंगे कि बच्चों से लेकर घर तक का सारा काम हम 10 बजे तक कैसे कंप्लीट करते हैं और सिलाई का काम हम कब करते हैं। तो चलिए फिर देखते हैं हम घर का सारा काम कैसे निपटाते हैं 10 बजे तक। तो यहाँ पर हो गई है मॉर्निंग। सबसे पहले हम सुबह सुबह आ गए हैं अपने गार्डन में। यहाँ पर आप देख सकते हैं गार्डन में कद्दू लगा हुआ है, पेड़ में दो कद्दू लगा हुआ है, दोनों भी काफ़ी बड़े-बड़े हो गए हैं। तो आज हम इसे कट करने वाले हैं एक को। तो चलिए फिर इसे हम कट करते हैं। यहाँ पर मैं कट करने जा रही हूँ कद्दू को। जो बड़ा हो गया है उसे ही हम कट करेंगे। अभी दूसरा वाला थोड़ा सा कम बड़ा हुआ है तो इसको हम कट कर लेते हैं। इसकी हम सब्ज़ी बनाएंगे आज। तो यहाँ पर हमने इसे कट कर लिया है। आप देख सकते हैं एकदम फ्रेश कद्दू है। ये गार्डन में बिना किसी दवा के ये उगाई गई है, ये एकदम ऑर्गेनिक तरीके से हमने इसे गार्डन में उगाया हुआ है। तो इसे अब हम ले चलते हैं किचन में और इसकी हम सब्ज़ी बनाते हैं। यहाँ पर हम थोड़ा सा मस्ती करते हुए जा रहे हैं कद्दू के साथ। हमने कद्दू को अंदर रख दिया है। यहाँ पर हमारे हस्बैंड जी सुबह निकल रहे हैं अपने काम पे। तो सबसे पहले इन्हें हम छोड़ देते हैं, उसके बाद हम बच्चों को उठाएंगे और काम स्टार्ट करेंगे। बच्चे अभी सो रहे हैं। यहाँ पर हम गेट खोलने जा रहे हैं। हम आ गए हैं गेट तक। आज सुबह सुबह हम शुरू हो गए हैं ब्लॉगिंग करने में। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये बाहर निकल रहे हैं। अब हम गेट को बंद करेंगे। तो सबसे पहले हम ब्रश कर लेते हैं। हम ब्रश को लेकर आ गए हैं गार्डन में। यहाँ पर हम फाइव मिनट अपने साथ बिताएंगे। आज का मौसम बहुत ही प्यारा लग रहा है, बादल छाया हुआ है, ठंडी ठंडी हवा चल रही है, एकदम शांति है, बच्चे भी सो रहे हैं। तो यहाँ पर हम पाँच मिनट खुद के साथ मस्ती करेंगे, उसके बाद हम काम स्टार्ट करेंगे। अभी सुबह के साढ़े पाँच बज रहे हैं। यहाँ पर सुबह का मौसम आप देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि हमारी आने वाली सभी वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके और आप हमारे सभी वीडियोज़ को आसानी से देख सकें। तो हम आ गए हैं अंदर, बच्चों को भी उठा दिए हैं, बच्चे खेल रहे हैं और मैं आ गई हूँ किचन में। आटा मैंने गूँथ कर रख दिया है साइड में, आप देख सकते हैं। साथ में मैं सब्ज़ी भी काट रही हूँ और पैन भी रख दी हूँ, गरम हो गया है, इसमें ऑयल डाल दी हूँ।
ज़ीरा, लहसुन, हरी मिर्ची और प्याज को हमने कट करके डाल दिया है। जब तक प्याज वगैरह गोल्डन होंगे तब तक मैं सब्ज़ी भी कट कर लूँगी, क्योंकि प्याज को गोल्डन होने में टाइम लगता है। तो इसलिए हम तड़का भी साथ में लगा रहे हैं और सब्ज़ी भी कट कर रहे हैं। यहाँ पर हम सब्जियों को भी कट कर लिए हैं। अब इन्हें हम फ्राई करेंगे। साथ में हम सफाई भी करते चल रहे हैं। आप देख सकते हैं हमारा सारा काम साथ में होता है। तो यहाँ पर हमने सब्ज़ी को फ्राई कर दिया है, उसे हमने ढक दिया है, मसाले वगैरह डालकर वो पक रहा है। अब हम रोटी बनाएंगे थोड़ा सा और थोड़ा सा हम पराठा बनाएंगे। कि मेरा मन था पूरी बनाने का, कद्दू की सब्ज़ी के साथ पूरी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है, तो लेकिन बच्चों ने मना कर दिया। वो लोग बाहर खाना खा कर आए हैं रात में, तो इसलिए उन लोगों का मन नहीं है इस टाइम पूरी खाने का। तो बोल रहे हैं कि नहीं पूरी नहीं खाना है, पराठे बना दीजिए। तो मैं यहाँ पर टिफ़िन के लिए पराठे बना रही हूँ और खाने के लिए रोटी बना रही हूँ। तो यहाँ पर हमने आटे को छोटे-छोटे पीसेस में तोड़ लिया है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। इस तरीके से कर लेने पर रोटी और पराठा जल्दी जल्दी से बन जाते हैं। मैं तो ऐसे ही बनाती हूँ। तो चलिए फिर हम पराठा बना लेते हैं। तो सबसे पहले हम घी निकालते हैं और इसे मेल्ट करते हैं। यहाँ पर कटोरी में हमने घी निकाल दिया है। अब इसको हम मेल्ट कर लेंगे, उसके बाद हम पराठे बनाएंगे। घी हमारा मेल्ट हो गया है, इसको हम नीचे उतारते हैं। पैन को हम रख देते हैं क्योंकि सब्ज़ी अभी पकी नहीं है, तो सब्ज़ी को हम पकने देते हैं। अब हम नीचे सारी चीज़ों को रखेंगे क्योंकि गैस चूल्हा हमने नीचे रखा हुआ है। ऊपर इंडक्शन वगैरह रखने के बाद ज़्यादा स्पेस नहीं बचता है। गैस चूल्हा, इंडक्शन सब चीज़ें अगर रख दो तो, तो इसलिए यहाँ पर हमने गैस चूल्हा को नीचे रखा है। नीचे हम रोटी बनाएंगे और पराठे बनाएंगे। तो यहाँ पर हम रोटी बना लेते हैं सबसे पहले, उसके बाद हम पराठे बना लेंगे। तो चलिए फिर फटाफट से हम बना लेते हैं। फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। हम अपने चैनल पर कुकिंग और स्टिचिंग से रिलेटेड वीडियो शेयर करते रहते हैं। यहाँ पर हमने रोटी बना लिया है। अब हम फटाफट से पराठे भी सेक लेते हैं। उसके बाद हम बच्चों को नहलाएंगे और उन्हें हम रेडी करेंगे, क्योंकि सुबह के टाइम बहुत सारे काम रहते हैं। बच्चों को भी रेडी करना रहता है स्कूल के लिए और खाना भी बनाना रहता है, टिफ़िन भी पैक करना रहता है, तो बहुत सारी चीज़ें हो जाती हैं। यहाँ पर मैं आ गई हूँ आंगन में। अब मैं अपने छोटे बेटे को नहलाऊँगी क्योंकि एक तो बड़ा हो गया है तो बड़ा वाला खुद से नहा लेगा, बट इसको थोड़ा सा नहलाना पड़ेगा। तो यहाँ पर मैं इसको नहला रही हूँ। ये कूद कूद कर नहा रहा है, आप देख सकते हैं। इसको कूद कूद कर नहाने में बड़ा मज़ा आता है। इसको मैं नहलाऊंगी और रेडी करूंगी, ड्रेस वगैरह पहनाऊंगी। तो यहाँ पर मैं इसको नहला चुकी हूँ। अब मैं ले जा रही हूँ इसको, ड्रेस वगैरह पहनाऊंगी और रेडी करूँगी। उसके बाद मैं इसको खाना खिलाऊंगी। यहाँ पर ये ड्रेस पहन लिया है, आप देख सकते हैं इसको मैंने ड्रेस पहना दिया है। इसको शूज़ और सॉक्स पहनाएंगे। तो यहाँ पर सॉक्स भी मैंने डाल दिया है, शूज़ पहना देते हैं। उसके बाद हम टिफ़िन पैक करेंगे, बॉटल भरेंगे और इसको खाना खिलाएंगे। तो यहाँ पर लंच हमने पैक कर दिया है, बॉटल को भी हमने भर दिया है। अब हम इनको खाना खिला रहे हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं इतना बड़ा सा बच्चा हो गया है, बट ये खाना नहीं खाता है खुद से, कुछ भी खुद से खाने का मन नहीं करता है, बस चिप्स कुरकुरे वगैरह ही खाता है। तो यहाँ पर हमने इसको खाना भी खिला दिया है, दूध भी पिला दिया है। हस्बैंड जी भी आ गए थे, वो भी खाना वाना खा लिए हैं। अब स्कूल के लिए निकल रहे हैं, सारे लोग रेडी हो गए हैं। मम्मी पापा का पैर छू कर ये लोग निकल रहे हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं अब स्कूल का टाइम हो गया है, इन लोगों को भी छोड़ देते हैं। उसके बाद हम अपना काम स्टार्ट करते हैं। बच्चों का काम तो ख़त्म हो गया है, अब इन लोग के स्कूल से आने के बाद इन लोगों का काम शुरू होगा। तो अभी पहले हम इन लोगों को छोड़ते हैं, उसके बाद हम घर का काम शुरू करते हैं। तो यहाँ पर सब लोग मस्ती करते हुए जा रहे हैं, बाय करते हुए निकल गए लोग। यहाँ पर घर खाली हो गया है, घर एकदम सुना सुना सा लग रहा है। अब घर में एकदम शांति हो गई है। अब मैं अकेली घर में सारा काम करूँगी मुंह बंद करके। यहाँ पर घर की हालत आप देख सकते हैं। घर में आने के बाद ये कहाँ से शुरू करें कुछ समझ में नहीं आता है। ये लोग ऐसा बिस्तर पर सारी चीज़ें फैलाए रहते हैं ना कि पूछो मत। यहाँ पर आप देखकर खुद समझ सकते हैं। जिस घर में छोटे-छोटे बच्चे रहते हैं उनको तो पता ही है कि वो लोग घर की हालत किस तरीके से बना के रखते हैं। तो अब हम सारी चीज़ों को समेटना शुरू करेंगे और सारी चीज़ों को सही तरीके से सेट करेंगे। तो यहाँ पर हम सबसे पहले बिस्तर को साफ़ करते हैं। अभी तो मच्छरदानी वगैरह भी लगा हुआ है क्योंकि ये लोग देर तक सोते हैं, तो मैं उठने के बाद उसे नहीं निकालती हूँ। ये लोग चले जाते हैं उसके बाद ही मैं निकालती हूँ। तब मैं सारी चीज़ों को सही तरीके से करूँगी फटाफट से। यहाँ पर आप देख सकते हैं किस तरीके से मैं अब सारा काम शुरू कर दी हूँ करना। तो मैं फटाफट से सारे कामों को करूँगी। यहाँ पर सबसे पहले बिस्तर को ठीक करूँगी, सारी चीज़ों को समेटूँगी, उसके बाद इसको अच्छे से झाड़ूँगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं तो यहाँ पर बिस्तर साफ़ हो गया है अच्छी तरीके से। इसका सारा सामान हमने यहाँ का हटा दिया है। टेबल वगैरह भी मैं साफ़ करूँगी, सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से सेट करूँगी। यहाँ पर हमने सारी चीज़ों को सेट कर दिया है। अब हम चलते हैं, आगे का काम करते हैं। अभी यहाँ पर झाड़ू वगैरह लगाना है, पोछा लगाना है, बट अभी मैं सबसे पहले चलूँगी आंगन में। यहाँ पर नीचे आप देख सकते हैं किस तरीके से लोग पेपर की कटिंग वगैरह करके घर को एकदम पूरा कूड़ा कबाड़ जैसा बनाए रहते हैं।
तो अभी हम इसको नहीं करेंगे। यहाँ पर हम आ गए हैं आँगन में। सबसे पहले हम बर्तन धुलेंगे और कपड़े को धुलेंगे, क्योंकि कपड़ा धुलकर हम डाल देंगे ताकि वो सूखता रहे। उसके बाद हम आगे का काम करेंगे, क्योंकि आज बादल का मौसम है तो ताकि कपड़ा सूख जाए, हमें बार बार जगह जगह उठा के फैलाना ना पड़े, तो इसलिए हम कपड़े को धुल देते हैं सबसे पहले, उसके बाद हम और काम करेंगे। तो यहाँ पर हमने इसको भिगो दिया है सारे कपड़ों को, उसे रख दिया है साइड में, तब तक हम बर्तन धुलेंगे। तो यहाँ पर बर्तन को भी हमने धुल लिया है, इसे हम रैक में लगा देते हैं, सारे बर्तन को सेट कर देते हैं। उसके बाद हम कपड़े धुलेंगे। अब हम कपड़े को धुल लेते हैं फटाफट से, उसके बाद हम आगे का काम करेंगे। इसी तरीके से हमारा रोज़ का काम होता है, डेली का काम यही है। इस तरीके से हम सारे काम को करते हैं फटाफट से। उसके बाद हम सिलाई का काम करते हैं। तो यहाँ पर हम कपड़े को धुल रहे हैं। यहाँ पर कपड़ा भी हमारा धुला गया है। अब हम पानी को भर लेते हैं, क्या पता लाइट वगैरह चली जाए, तो ताकि आगे का काम हमारा होता रहे, पानी की कमी ना रहे। यहाँ पर पानी भी हमने भर लिया है। अब हम आ गए हैं बाहर, कपड़े को फैलाएंगे सबसे पहले। यहाँ पर कपड़े को हम डाल देते हैं। तो कपड़ा धूप में फैलाते समय थोड़ा सा ध्यान देना होता है कि सारे कपड़ों को उल्टा करके फैलाएं। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने सारे कपड़े को उल्टा कर लिया है। उल्टा करके ही हम धूप में फैलाते हैं, इससे जो है कलर डाउन नहीं होता है। सीधी साइड का जो हल्का फुल्का होता है वो उल्टी साइड का कलर डाउन होता है, तो इसलिए कपड़ा फैलाते समय धूप में थोड़ा सा ध्यान दें। इस तरीके से कपड़े को उल्टा करके फैलाएंगे तो सीधी साइड का कलर डाउन नहीं होगा। धूप में कपड़ा डालना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि बारिश का सीज़न है, कपड़े को धूप दिखाना बहुत ज़रूरी होता है, नहीं तो खुजली वगैरह बारिश के सीज़न में बहुत ज़्यादा होने लगती है। तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा देर तक धूप में कपड़े को नहीं छोड़ना है, बस कपड़ा सूख जाए उसको हटा लेना है, बट इसको धूप में सुखाना बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ पर हमने कपड़े को फैला दिया है, आप देख सकते हैं। बाकी का बचा हुआ हम इस साइड डालेंगे, क्योंकि आज बहुत ज़्यादा कपड़े की धुलाई हो गई है। कभी-कभी बहुत ज़्यादा कपड़े निकल जाते हैं, स्कूल का ड्रेस वगैरह भी हो जाता है, और रात को सब लोग घूमने भी गए थे तो कपड़ा थोड़ा ज़्यादा सा आज निकल गया है। बाकी इतना सारे दिन नहीं रहता है, थोड़ा सा कम ही रहता है। तो यहाँ पर किसी किसी दिन हो जाता है इतना सारा। तो यहाँ पर हमने सारे कपड़े को फैला दिया है। मौसम आप देख सकते हैं, बादल घेरे चला आ रहा है और हवाएं भी बहुत तेज़ चल रही हैं। तो अब हम आ गए हैं घर के अंदर। अब हम सबसे पहले झाड़ू लगाएंगे घर में। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं किस तरीके से बच्चे पेपर की कटिंग करके पूरा घर गंदा किए हैं। तो हम झाड़ू लगाएंगे, उसके बाद पोछा लगाएंगे, घर को साफ़ करेंगे, उसके बाद ही हम नहाएंगे। यहाँ पर आगे का रूम साफ़ हो गया है, अंदर की साइड हम आ गए हैं, आंगन की साइड में। यहाँ पर हम झाड़ू लगाएंगे, किचन में लगाएंगे।
यहाँ पर झाड़ू भी हमारा लग गया है। अब हम यहाँ पर बाथरूम की साइड आ गए हैं। यहाँ पर पानी डालकर हम आंगन को धो लेंगे, क्योंकि इस साइड हम पोछा नहीं लगाते हैं। इधर हम पानी डालकर ऐसे डेली ही साफ़ करते हैं। तो यहाँ पर हम इसे वाइपर से काच देंगे तो पूरा पानी सूख जाएगा। इधर हमें पोछा लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है आंगन साइड में। तो यहाँ पर साफ़ हो गया है घर हमारा। तो घर की सफाई भी करना बहुत ज़रूरी होता है, ये डेली का काम है। यहाँ पर हम चौकी को पहले पोंछ देते हैं साफ़ कपड़े से, उसके बाद हम पोछा लगाएंगे। यहाँ पर हम किचन से स्टार्ट कर रहे हैं पोछा लगाना। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने स्पीड को थोड़ा सा बढ़ा दिया है, बट इतना जल्दी जल्दी काम नहीं होता है क्योंकि हम लोग रोबोट तो है नहीं। जिस तरीके से यहाँ पर दिख रहा है इस तरीके से काम नहीं होता है। थोड़ा सा फास्ट यहाँ पर हमने सारी चीज़ों को दिखाया हुआ है। तो हमने पोछा भी लगा दिया है अंदर की साइड किचन में और आंगन की साइड भी लगा दिया है। अब हम आ गए हैं आगे वाले रूम में, इसमें भी हम पोछा लगाएंगे और इसको भी हम साफ़ करेंगे। उसके बाद हम नहाने जाएंगे। हमने फ़ैन को भी ऑन कर दिया है ताकि पोछा लगाने पर ही तुरंत सूख जाए, सूखता रहे। हवाएं भी आज काफ़ी तेज़ चल रही हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस रूम में भी मैंने पोछा लगा दिया है। अब मैं नहाऊंगी, अपने कपड़े धो लूँगी, उसके बाद मैं खाना बनाऊंगी दोपहर के लिए, दाल चावल। अभी तो हमने सुबह का नाश्ता और लंच तैयार करके दिया है बच्चों को। अभी हमने दोपहर के लिए खाना नहीं बनाया है। तो यहाँ पर पोछा हमारा लग गया है। अब हम जा रहे हैं नहाने। नहाने के बाद हम आपको दिखाते हैं। घर हमारा साफ़ हो गया है, कपड़े भी साफ़ हो गए हैं। तो यहाँ पर मैं नहा चुकी हूँ। अब मैं सबसे पहले दाल चावल चढ़ाऊँगी। दोपहर के खाने में दाल चावल है। तो यहाँ पर हम दाल और चावल को ले लिए हैं। हम एक साथ दोनों को पकाएंगे। तो यहाँ पर कुकर में हमने दाल लिया है और लोटा में हमने चावल लिया है। इस तरीके से हम एक साथ ही इसको पकाते हैं। ये दाल है, इसको हम धो लेते हैं सबसे पहले। यहाँ पर हमने इसे धुल लिया है। तो चलते हैं किचन में, देखते हैं हम इसे किस तरीके से रखते हैं। यहाँ पर दाल चावल एक साथ कुकर में पकाते समय थोड़ा सा ध्यान देना होता है। इसको एक साथ रखते समय मीडियम लो फ्लेम पर करके इसको पकाएं तो ये जो है दाल जो है चावल में नहीं जाता है। काफ़ी लोग की प्रॉब्लम होती है कि दाल चावल जब एक साथ पकाते हैं तो वो लोटा में चावल होने के बावजूद भी वो खिचड़ी बन जाती है, दाल उसके अंदर चला ही जाता है। तो यहाँ पर गैस का फ्लेम ज़्यादा हाई रहता है, इसलिए ये होता है। तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा ध्यान देना होता है कि इसे लो फ्लेम करके पकाएं। थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लगता है, बट ये बहुत ही अच्छी तरीके से पक जाता है। दाल चावल के अंदर बिल्कुल भी नहीं जाता है, एकदम फ्रेश ही चावल रहता है जिस तरीके से आप अलग-अलग से पकाते हैं। तो यहाँ पर हमने दाल और चावल को एक में करके रख दिया है, अब इसको पकने देंगे। अब हम यहाँ पर आज ब्लाउज़ की कटिंग करेंगे। सारा काम निपटाने के बाद यहाँ पर हमारा काम सारा हो गया है। इसके बाद हम खाना वगैरह खाएंगे। अभी हमने खाना नहीं खाया है, नाश्ता वगैरह कुछ भी नहीं किया है क्योंकि आज मेरा मन नहीं कर रहा था। तो यहाँ पर हम ब्लाउज़ की कटिंग करेंगे, प्रिंसेस कट ब्लाउज़ बनाने वाले हैं। इसकी कटिंग और स्टिचिंग का वीडियो हम आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करेंगे। तो फ्रेंड्स।